jp dalal कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, Congress की सरकार बन जाएगी। कह रहे हैं कि हमारे वाले इनको छः महीने भी नहीं टिकने देंगे।
अरे मैं कहता भूंडे थे भूंडे, जाए ऐसी भगवान रूस गया, जाके मैं उपचुक हो जा, मारे दिल्ली वाले छठा भी ना कर पकड़ दे।
जब किसान आंदोलन के दौरान में किसानों की मौत हो रही थी और उस समय कहा था jp dalal ने, वैसे भी मर जाते हैं, घर बैठे होते जब भी मर जाते।
ये घर में होते तो भी मरते, यहाँ नहीं मर रहे क्या? ना, ना मेरी बात सुन लो।
इसके अलावा एक बार jp dalal ने किसानों के लिए कहा था और कहा था कि इन्हें घर में ही कोई नहीं पूछता।
ये मैं क्या बोल लूंगा तो कहेंगे उल्टा बोल रहा है, मतलब उनकी घराली कौन माना उनकी, और ठेका ले रखा था किसानों का, किसी पे पांच मुकदमे, किसी पे तीन मुकदमे।
दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम संजय मग्गू है और मौजूद है Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। कभी-कभी दिल की बात जुबां पर आ जाती है, कभी-कभी वो बात सामने आ जाती है जो आपके दिल में चल रहा होता है या आपके दिल में कहीं जिसका जन्म हो रहा होता है जिन बातों का। वो बात कितनी सच होती है, कितनी तथ्यपरक होती है या कितनी सत्य नहीं होती, इस पर समय जवाब दिया करता है। लेकिन एक ऐसी बात चल पड़ी है हरियाणा के अंदर। हरियाणा के मिनिस्टर फाइनेंस हैं jp dalal, जयप्रकाश दलाल। भिवानी की पृष्ठभूमि से आते हैं, चरखी दाद, भिवानी की पृष्ठभूमि से आते हैं, भिवानी के लोहारू विधानसभा क्षेत्र से वो विधायक हैं। मनोहर सरकार पार्ट टू के अंदर वो वजीर थे, कृषि मंत्री, और बाद में जब नायब सरकार बन गई, मनोहर से नायाब सरकार में हुई, तो उसमें वो बन गए वित्त मंत्री। भारतीय जनता पार्टी के नेताओं के बहुत नज़दीक हैं। कभी Congress की राजनीति करते थे, बाद में भारतीय जनता पार्टी में आए। जब Congress की राजनीति करते थे तो माना जाता था कि वो किरण चौधरी के नज़दीक थे। अब किरण चौधरी भी आ गई हैं भारतीय जनता पार्टी में और jp dalal भी हैं। खैर, मैं जिस मुद्दे पर आपसे बात कर रहा हूं वो ये नहीं है। jp dalal एक संबोधन दे रहे थे अपना, वो अपने लोगों से बात कर रहे होंगे, अपने कार्यकर्ता होंगे उसमें, और उन लोगों से बातचीत करते हुए jp dalal कह रहे हैं, jp dalal कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा ये होगा कि भाई Congress की सरकार बन जाएगी। कह रहे हैं कि हमारे वाले इनको छः महीने भी नहीं टिकने देंगे। आप एक बार सुनिए क्या बोल रहे थे jp dalal.
Congress आओगे, अरे खसमो इतना रोला कर रखा था जी, भी आधी आधी ये चालीस बयालीस है। अरे मैं कहता भूंडे थे भूंडे, जाए ऐसी भगवान रूस गया, जाके मैं उपचुक हो जा, मारे दिल्ली वाले छठा भी ना कर पकड़ दे।
तो आपने सुना jp dalal कह रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, भोंडा से भोंडा यानी कि बुरा से बुरा। कह रहे हैं क्या होगा इससे बुरा कि Congress की हरियाणा में सरकार बन जाएगी, लेकिन कह रहे हैं जो हमारे दिल्ली वाले हैं वो इनको छः महीने भी नहीं चलने देंगे।
यानी कि इसका मतलब वो कहना चाह रहे हैं कि अगर जनता ने सरकार बना दी Congress की तो हमारे वाले इनको अस्थिर कर देंगे, हमारे वाले यानी कि भाजपा वाले, दिल्ली वाले यानी कि बड़े नेता, यानी कि कह रहे हैं कि दिल्ली के बड़े नेता जो भाजपा के बड़े नेता हैं वो इस सरकार को अस्थिर कर देंगे। इसलिए मैंने आपसे कहा कि कई बार कुछ ऐसा चलता होता आदमी के दिमाग में, दिल में, वो जुबां पर आ जाता है। जाने jp dalal के दिल और दिमाग में क्यों चल रहा था। वैसे jp dalal साहब के दिल दिमाग में कब क्या चल जाए आप समझ नहीं सकते। आपको ध्यान होगा एक बार उन्होंने किसानों के बारे में कहा था, जब किसान आंदोलन के दौरान में किसानों की मौत हो रही थी तो उस समय उनका एक बयान आया था। उन्होंने उस समय कहा था, कृषि मंत्री थे जबकि उन, उन दिनों में वो, और उस समय कहा था jp dalal ने कि भाई अगर वैसे भी मर जाते हैं, घर बैठे होते जब भी मर जाते, किसानों की शहादत पे बात थी। एक बार आप इसे भी सुनिए क्या कहा था।
किसान मर गए, इस पे क्या कहना है आपका?
ये घर में होते तो भी मरते, यहाँ नहीं मर रहे क्या?
नहीं, BJP का क्या कहना है?
ना ना मेरी बात सुन लो, आपके आप ये लाख दो लाख में से दो सौ छह महीने में नहीं मरते क्या?
इसके अलावा एक बार jp dalal ने किसानों के लिए कहा था और कहा था कि इन्हें घर में ही कोई नहीं पूछता, ये जो प्रदर्शन अनशन आंदोलन कर रहे हैं इनको घर नहीं पूछता। आप इसे भी सुनिए।
ये मैं क्या बोल लूंगा तो कहेंगे उल्टा बोल रहा है, मतलब उनकी घराली कौन माना उनकी, और ठेका ले रखा था किसानों का। सच्चाई है, मैं जानू सबने, किसी पे पांच मुकदमे, किसी पे तीन मुकदमे, उल्टे उल्टे काम कर रहे, किसी की बहू भाज रही, किसी की छोरी भाज रही, तारा ठेका ले रहे।
और आज जो वो कह रहे थे jp dalal कि भाई अगर भौंडे से भौंडा क्या होगा, माड़े से माड़ा क्या होगा, कि Congress की सरकार बन जाएगी तो हमारे लोग टिकने नहीं देंगे। इसलिए मैं आपसे कह रहा था। एक बात तो ये आ जाती है कि क्या jp dalal साहब को कहीं खतरा लग रहा है कि सरकार उनकी नहीं आ रही है, Congress की सरकार आ रही है? वैसे ये फैसला जनता करती है, जनता अपने मताधिकार से तय करती है कि सरकार किसकी, कौन मुखिया, कौन नेता, कौन विधायक, और जनता जो तय करती है वो तय हुआ करता है। हालांकि अभी कोई ऐसी बात नहीं है, क्योंकि अभी चुनाव के लिए कैंडिडेट्स आएंगे, नामांकन का काम शुरू होगा, एक अक्टूबर को मतदान होगा और जनता तय करेगी किसको बनाना है। लेकिन जाने jp dalal साहब ऐसा क्यों कह रहे थे? वो अपने नेताओं की तारीफ कर रहे थे और या फिर विपक्ष के लोगों को कहना चाह रहे थे कि भैया इनको वोट दोगे तो भी कोई फायदा नहीं होगा। खैर, jp dalal की इस बात के बाद से जो उन्होंने कहा अपने उद्बोधन में, संबोधन में कहा कि ये बना भी लेंगे तो हमारे वाले छः महीने नहीं चलने देंगे, इसको लेकर के तमाम जगह पर क्रिया प्रतिक्रिया दोनों हो रही हैं, वाद विवाद हो रहे हैं।
मैं आपको बताता चलूं कि भारतीय जनता पार्टी पर विपक्ष के लोग, खासकर Congress के लोग, अरविंद केजरीवाल की पार्टी के लोग, अखिलेश यादव की पार्टी के लोग, लालू प्रसाद यादव की पार्टी के लोग, हेमंत सोरेन की पार्टी के लोग भी, शिबू सोरेन की पार्टी के लोग भी ये आरोप लगाते रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी ऑपरेशन लोटस चला करके विपक्ष की सरकारों को अस्थिर करती है। और आज jp dalal साहब ने उसकी पुष्टि कर दी, भाई अगर इनकी बन भी गई तो हम छह महीने चलने नहीं देंगे। कैसे नहीं चलने देंगे? कह रहे हैं कि हमारे जो नेता हैं दिल्ली वाले, वो इनको चलने नहीं देंगे। क्या करेंगे दिल्ली वाले नेता? इसलिए जनता के बीच ये वाद विवाद, क्रिया प्रतिक्रिया की बात चल रही है। और इसी बात से चल पड़ा कि ऑपरेशन लोटस आखिर चलता है क्या। मैं आपको बताता चलूं, मैंने अभी आपसे कहा था कि हेमंत सोरेन की पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा, गुरुजी शिबू सोरेन की पार्टी, जो लोग राजनीति में इंटरेस्ट रखते हैं वो भी, और जो नहीं रखते थोड़ा बहुत तो उनको भी जरूर पता होगा। अभी एक एपिसोड चला था पिछले एक सप्ताह के अंदर, पिछले एक सप्ताह में झारखंड का एपिसोड था कि जो झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री थे चंपई सोरेन, झारखंड मुक्ति मोर्चा जेएमएम पार्टी के बड़े नेता, वहाँ के मुख्यमंत्री रहे। जब हेमंत सोरेन जेल में गए थे तो उन्होंने अपने स्थान पर चंपई सोरेन को मुख्यमंत्री नियुक्त किया था। बड़ी चर्चा चली थी कि चंपई सोरेन भारतीय जनता पार्टी में जा रहे हैं। चर्चाएं थी कि ऑपरेशन लोटस वहां पर चल चुका है और हेमंत बिस्वा शर्मा जो चाणक्य के चाणक्य हैं, चाणक्य के चाणक्य मतलब अमित शाह जी के वो बहुत नज़दीक हैं, अमित शाह जी की और उनकी कार्यशैली एक सी है। चर्चा चली थी कि वो पहुंच गए हैं हेमंत बिस्वा शर्मा चंपई सोरेन की लामबंदी करने में। कलकत्ता से चलते हुए और घूमते घुमाते हुए चंपई सोरेन पहुंचे थे दिल्ली। दिल्ली आकर के तमाम सब कुछ हुआ, मुलाकातें हुई, क्या बातें हुई ये लोगों को तो पता नहीं चला, लेकिन आखिरी जो मुलाकात हुई, बात वाली मुलाकात, वो गुरुजी से हुई, यानी कि हेमंत सोरेन के पिताजी शिबू सोरेन, झारखंड मुक्ति मोर्चा के संस्थापक दशोम गुरु, दशोम गुरु की उपाधि मिली हुई है शिबू सोरेन को। और दशोम गुरु का मतलब जाने तो फिर आदिवासी समाज के अंदर उनका सबसे बड़ा दर्जा होता है, एसटी के अंदर। चंपई सोरेन कह रहे हैं कि अब गुरुजी से बात हो गई, यानी कि शिबू सोरेन साहब से बात हो गई, अब कहीं आना जाना नहीं। मकसद यही आई बात निकल के सामने आई है। जब चले थे चंपई सोरेन तो उनके बारे में कहा गया था कि उनके पास पाँच छः विधायक हैं और सरकार अस्थिर हो जाएगी, सरकार टूट जाएगी, ऑपरेशन लोटस जिसका मैं आपसे जिक्र कर रहा था अभी।
और उसी के बारे में अनकहे अंदाज में, यानी कि पर्दे के पीछे की बात कह गए jp dalal साहब। jp dalal साहब ने कहा कि इससे बुरा क्या होगा कि Congress की सरकार बन जाएगी, लेकिन हमारे वाले जो दिल्ली वाले हैं इनको चलने नहीं देंगे छः महीने तक। इसलिए मैंने आपसे कहा कि जनता के बीच चर्चाएं शुरू हो गई। वैसे दोस्तों, क्या ये जनता के मत का, जनमत जिसे हम कहते हैं, जनता के फैसले का, अगर राजनेता इस प्रकार की बातें करें तो क्या ये जनमत का अपमान नहीं है? जनता किसी को भी चुने, Congress को चुने, भारतीय जनता पार्टी को चुने, इनको चुने, उनको चुने, तेरे को चुने, मेरे को चुने, किसी को भी चुने, ये जनता का अधिकार होता है। और जनता के मत से चुना गया जो नेता होता है वो जनप्रतिनिधि बनता है, चुना हुआ नुमाइंदा। और फिर विधायक सांसद तय करते हैं कि कौन मुख्यमंत्री, प्रधानमंत्री। हालांकि आज सब बदल गया, विधायक और सांसदों की तो कोई हैसियत नहीं होती, तय तो करते हैं पार्टी आला कमान, लेकिन फिर भी कहा जाएगा कि भाई जनप्रतिनिधि। और अब jp dalal साहब कह रहे हैं कि भैया कुछ भी कर लो, फिर आ जाएंगे छः महीने में। तो बड़ी बात आ जाती है कि क्या इस प्रकार की बातें जनप्रतिनिधियों को कहनी चाहिए? क्या jp dalal ने ऐसा कह करके कि हम छः महीने में अगर सरकार Congress की बन गई तो क्या उनका कहने का मतलब यही है कि वो सरकार को अस्थिर कर देंगे? और आपको क्या लगता है कि क्या ये लोकतंत्र के अंदर क्या ये स्वस्थ परंपरा है कि चुनी हुई सरकारों को अपदस्थ करना? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana।
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।